डर्ट ट्रेक से तो हम बहार आ गए अभी हम पहुचने वाले हैं पॉलो गॉंकला जो कि हमें सामने दिख रहा है तो यह है पॉलो गॉंकला जिसकी हाइट है एराउंड 16,000 फिट और यह पॉइंट इस रूट का सबसे हाइस्ट पॉइंट भी है पॉलो गॉंकला सोकर यहाँ से 15 क्लिवेटर और बचा है और फिर वहाँ से हम पहुच जाएंगे पांग डेवरिंग इंटरसेक्शन जो कि मनाली ले हाइवे से जोड़ता है यह जो सामने लेक देख रहे हैं यह है सोकर लेक यह लेक तो पुरी ड्राइ शेप में दिख रही है और लेक के चारो तरफ अगर देख रहे होंगे तो पुरा वाइट वाइट दिख रहा है वह एक्चुली में सॉल्ट है सोकर सॉल्ट वाटर लेक है पहले यहां का सॉल्ट दिबबत एक्सपोर्ड किया जाता था जेग्राफी के हिसाब से यह सॉल्ट का इस एरिया में बहुत ही इंपॉर्टेंट सूर्स था सोकर का वाटर लेवल बहुत ही अपडाउन होते रहता है इसलिए इसे फ्लेक्ट्टिटिंग सॉल्ट वाटर लेक भी बुलते है इस जहां का नाम है थुक्जे जो की लेक के एकदम सामने है और वो सामने पाहाड पे जो देख रहे हैं वो है थुक्जे मोनेस्ट्री अभी यहां रोड की कंडिशन्स काफी अच्छी है मनाली ले हाइवे अभी यहां से लगभग 14-15 किलिम्टर और है अभी यहां से लगभग 25-25 में डॉल लगेंगे मनाली ले हाइवे जो सामने पाहाड है इसके उस पार है तो हमें अभी इस पाहाड को पार करते हुए जाना है फाइनली हम पहुँच गए मनाली ले हाइवे और इस जगहां को कहते हैं पांग डेवरिंग इंटरसेक्शन पहले ये पुरा रास्ता डर्ट ट्रैक हुआ करता था अभी तो ये रोड पुरा हिक का पुरा रेडी हो गया है यहां से सर्चू लगभग 115 किलमेटर और बचा है और हम अभी क्रॉस करेंगे मूरे प्लेन मूरे प्लेन स्टार्ट हो चुका है फिर मूरे प्लेन के बाद आएगा पांग और पांग के बाद फिर गाटा लूप्स और फिर हम पहुँच जाएंगे सर्चू लेह मनाली हाइवे बहुत ही सीनिक है और बहुत ही एडवेंचरस भी अभी मूरे प्लेन की रोड देख लो उसके बाद पांग की रोड देखना उसके बाद सर्चू की रोड देखना और बहुत ही स्मूथ है आगा हम पांग के काफी करीब हैं और यह जगा देखो क्या दिख रहा है अगर आपको याद होगा तो यहां के जो पहाड है माउंटेंस है यह लामायरू की तरह दिख रहे है लाइक मून लैंड झाल इस मौन्टेंस लुक सिमलर टू मौन्टेंस अफ ला मायरू यह है पांग और हम यहां पर लंच करेंगे और फिर बढ़ेंगे आगे हम पांग से निकल चुके हैं और यहां पर हमने लंच किया और पेट्रोल भी भरवाया यहां पर बहुत सारे शॉप्स में आपको पेट्रोल मिल जाएगा यहां से सर्चु एराउंड 75 क्लिमेटर्स और है और यहां से लगभग तीन घंटे और लगने वाले हैं अभी तीन वज चुके हैं इसके बाद हम अभी क्रॉस करेंगे गाटा लूप्स अभी करेंगे लूप्स अभी करेंगे लूप्स जुगल विच जुगल सीट सामने उस पीक को देखो इस सामने देखो यह है लद्दा की वाइल लाइफ यह क्या है शायद यह लद्दा की भेड होनी चाहिए यह है ब्लू शीप इसको भराल भी बूलते हैं वीवेर सो लकी हमें देखने को मिला यह यहां पास के स्ट्रिम में साइथ पानी बेने आये थे आज हमने लेह मनाली हाइवे पे दो पासे स्क्रॉस के एक था लाचुंगला पास और दूसरा था नाकीला पास गाटर लूपस यहां से तेन-चार क्लिमेटर और बचा है यहां के रोट बहुत है खतरनाक है यहां पे गलती की कोई भी गुंजाइश नहीं है इस गाटर लूपस और यह 17,000 फीट हाइट पे है गाटर लूपस एक्शुली ए सीरीज ओफ 21 hairpin bends जो की हम अभी देखेंगे यहां से जो इतने सारे bends दिख रहे हैं इसे cross करके हमें जाना है यह जो इतने water से आहां पे भेके हुए हैं यहां बोलते हैं लोग यहां पे घोश्ट रहता है जिसको लोग पानी offer करते हैं अभी बच चुके हैं पांच और सर्च यहां से लगबग 30 km और है तो शायद हम 6 बज़े तक पहुच जाएंगे और यहां पांच और यहां पांच जाएंगे अब ब्रेक फेल भी हो सकता है यह श्राप रीबर और यह रीबर जाती है जन्सकार तक और वहां पे कुछ और रिवर्स से मिलकर फॉर्म करती है जन्सकार हम सर्चु के काफी करीब है अगले 15-20 मिट में हम पहुच जाएंगे और देखते हैं वहां पे इस्टे ऑप्संस क्या क्या हैं बहुत सारे वीडियोस देखा हूँ कि वहां पे टेंट सेजली मिल जाते हैं वहां पे चलके देखते हैं हमें क्या मिलता है हम हैं अभी सर्चु में और बज़ रहे हैं शाम के छे और हमें यहां हां इस्टे के लिए टेंट भी मिल गया है इस व्लॉग को अब यहीं खतम करते हैं अगले व्लॉग में हम जाएंगे सर्चु से मनाली यह रूट आपको कैसा लगा कमेंट में जुरूर बताना यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जुरूर करना चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना न भूलना मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में